मैं यूजर से value पुछूँ और computer बतरा कि वो prime number है की नहीं है अच्छा वाई prime number होता क्या है जिससे इस अपर में डालता 9 जो number है 9 उससे एक कम तक 2 से 8 तक के सब भी number से divide करें देतूँगा किसी एक से divide हो गया यानि वो prime number नहीं है और divide नहीं होगा तो वो prime number है ध्यान वाई 1 हमेशा prime number होता है 2 से ही कहान इश होगी ठीके ना suppose यूजर आला 5 तो compute क्या करें 2 से लेगा 5 से एक कम कितना होता 4 2 से लेगा 4 तक के सारी सलखाओं को 5 को divide करें 2, 3, 4 और divide किसी से नहीं होता तो बोले ये prime number है और हो जाता है ये prime number नहीं है मैंने एक variable लेगा boolean variable 2 का देमा T capital होना चीए है तो prime एक variable लेगा उसके लेगा 2 कर दी 4 रूप चला है range है 2 से लेकर 9 तक user जाला 5 तो 2 से लेकर ही कानदा जागा 4 तक अब आपका ये जो 4 लूप है ये follow लूप का हिस्सा है ये line है न 5 को आपने 2 से भाग दिया remainder कितना आएगा 1 तो भाग नहीं हुआ न क्या well 0 है गया नहीं है ठीक है न ये follow लूप अगेन उपर गया IQ विलूप लूप लिएगी 3 ठीक है न 5 को 3 से भाग दो remainder कितना आएगा 2 well को a lot हो गया क्या well 0 है गया नहीं उपर जाएगा control IQ विलूप लिए गी 4 नम लिखाया या नहीं 4 तक जाना है और नम है 5 है न 5 को 4 से भाग दो remainder हैगा 1 well में जाएगा क्या well 0 है गया नहीं तो ये follow आपका पूरा खतम हो गया ये यहाँ हैगा if prime देख ये logical expression है prime true है बिल्कुल है तो ये if block के अंदर जाएगा लिखाएगा num यानि 5 is a prime number ठीक है else में जाएगा नहीं आपने फिर run किया इस बार आपने डाला 6 रूप ते तका 2 से कितना 5 तक आपने बुलियन वेरिबिल ले लिया prime जिसकी initial value आपने कर दिया true मैं फिर से बोलता हूँ 3 capital होना चाहिए ठीक है आपने value डाल ये 6 यानि 6 को 2 से 5 तक के सारे numbers डिवेट कर देखना है 6 को 2 से भाग दो रूमें डे वेल में डालो 2 तिया 6 तो value होगा 0 ठीक है क्या value 0 है ये दोनों लाइन देखना indentation के साब से दोनों if का हिस्सा है ठीक है ना prime variable जो बुलियन वेरिबिल उसकी value क्या करती false अगें ड्यान होना F capital होना चाहिए break break का मनला loop से भाग जाओ ठीक है ना तो control इस fall loop से भारा जागा यानि अब वो i की जो value जो 3, 4, 5 ता चले थी नहीं चलेगी तो ये fall loop break होके भारा गया if prime अगर true है तो if block में जाओ false है तो else block में जाओ आपका prime कितना होगा है false तो else में जाएगा 6 is not a prime number हना ये output आएगा run करते हैं देख भी लेता है कि output ये सही आ रहा है गया इसको मैंने यहाँ से copy किया control V से paste किया अब run करता हूँ मैं यहाँ पे enter a number 5 दाल के देख लेता है 5 is a prime number बेल्कुल सही अब enter a number आप दाल देख 6 not a prime number